तो दोस्तो आज मैं unboxing and review करने बला हूँ एक portable rechargeable mini hand fan का तो अगर आप इसका size को देखके सोसर हैं कि क्या ये काम आएगा, क्या इससे हवा मिलेगा तो वो मेरा भी doubt था, मतलब इसका size बहुती चोटा है, देखने में toy जैसा लगता है लेकिन असल में ये toy नहीं है, इसका build quality बहुती अच्छा है और आप जब तक इसको use नहीं करेंगे, तब तक आपको इसका power का पता नहीं चलेगा मुझे भी लगा था इतना चोटा सा fan से कितना हवा आएगा, लेकिन जब मैंने इसको use किया तब मुझे पता चला कि इसका जो हवा है, वो एक बड़ा सा fan जैसा ही है क्योंकि इसमें लगा हुआ है brassless motor और इसमें 10 speed settings है तो full speed पे ये जो हवा फेक्टा है, एक बड़ा सा fan जैसा ही फेक्टा है तो ये काम आ सकता है बाहर में, जैसे कि हो गया bus stop में या फिर railway station पे, जहां पे हम लोग hand fence का use करते हैं तो hand fence के बजाए आप इसका use कर सकते हैं इसको आप आसानी से carry कर सकते हैं, अपने pocket पे या फिर bag में आप इसको आसानी से रख सकते हैं तो ladies हो या gents कोई भी इसको use कर सकते हैं और इसका price भी ज्यादा नहीं है, इसका price है सिर्फ 649 रुपीज और ये rechargeable है, मतलब इसके अंदर battery है तो आप इसको easily charge कर सकते हैं, mobile charger से या फिर laptop से भी आप इसको charge कर सकते हैं इसके नीचे एक bass भी है, ये बला हो गया इसका bass तो इसको लगा के आप इसको table पर भी रख सकते हैं या फिर आप इसे हाथ पर पकड़ के भी इसको use कर सकते हैं तो अभी मैंने इसको on किया है, तो आभी ये एक number पर चल रहा है उसके बाद ये हो गया दो number और ये हो गया full speed पर चल रहा है मतला बढ़िया हाँ आता है, तो बाहर में ये बहुत ही काम आएगा तो चल ये आभी रहते हैं इसका box packaging तो ये बला हो गया portable mini rechargeable hand fan का box तो चल ये करते हैं unboxing तो सबसे उपर मिला है इसका bass, फैन का bass उसके बाद इसका charging cable, ये बला micro USB बला है उसके बाद ये बला हो गया fan, उसके बाद है इसका warranty card तो चल ये बला हो गया main fan, यहाँ पर branding क्या हुआ है और brand का नाम है UN1Q उसके बाद इस fan को on करने के लिए यहाँ पर button है और यहाँ पर indicator lights है, इसको एक बार press करने से on हो जाएगा दुबरा press करने से second speed, उसके बाद फिर से press करेंगे तो high speed पर चला जाएगा तो ये बला हो गया इसका सामने का हिस्सा, अंदर पर blades है और इसके अंदर उंगली भी नहीं जाएगा, देखिए safe है, ये बला पीछे का हिस्सा, और इसका build quality अच्छा है मुझे बोटी अच्छा लगा, उसके बाद इसको charge करने के लिए यहाँ पर ये बला हो गया micro USB input यहाँ पर आप कोई साथ भी micro USB cable लगा सकते हैं, या फिर साथ में ये जो मिला है इसको लगा के, इसमें mobile adapter लगा के charge कर सकते हैं, या फिर इसको laptop में लगा के भी आप charge कर सकते हैं तो इसको ऐसे हाथ में पकर के आप इसको use कर सकते हैं, या फिर ये जो best मिला है, इसमें इसको ऐसे लगा के आप इसको table पे ऐसे रख सकते हैं तो चलिए आभी इसको on करके देखते हैं तो आभी on हो गया है और यह slow speed पर चल रहा है उसके बाद यह बला हो गया इसका second speed उसके बाद यह बला हो गया इसका high speed तो इससे अच्छा खासा हावा मिलता है तो जो कि इस fan का build quality अच्छा है और इसका air flow भी अच्छा है इसलिए यह मैं आपको recommend कर रहा हूँ यह एक बहुती अच्छा mini portable rechargeable hand fan है यह बहुती काम आता है तो यह जो mini portable rechargeable hand fan है यह मैं आपको recommend करता हूँ आप इसको ले सकते हैं इसका price है 649 रुपीज और इसको खरेटने का link आपको इस video के description पर मिल जाएगा और इस fan को मैं इसलिए recommend कर रहा हूँ क्योंकि इसको मैंने use करके रहा है और इसका build quality मुझे अच्छा लगा और इसका air flow भी मुझे अच्छा लगा इतना छोटा होने के बावजद भी इससे अच्छा हवा मिलता है तो इसलिए मैं आपको suggest कर रहा हूँ तो इसके अलाबा online पे आपको और भी mini hand fans मिल जाएंगे लेकिन मुझे नहीं पता उनसे कैसा हवा मिलेगा लेकिन मुझे ये बला अच्छा लगा तो इसलिए मैं ये आपको recommend कर रहा हूँ तो इससे आप ले सकते हैं और आपने साथ carry कर सकते हैं और बाहर पे कहीं पे भी आप इसको use कर सकते हैं तो आसा करता हूँ दोस्तो आपको आज का product काम का लगा अगर हाँ तो इस वीडियो को like or share कीजिएगा और इस तरह के useful products के unboxing and reviews देखते हैं के लिए मेरे channel को subscribe कीजिए तो जल्दी से मिलते हैं एक दूसरे useful product के साथ तब तक के लिए नमस्कार